Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आ गई हूँ फिर से एक न्यू रीडिंग के साथ। गाइस कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। आज मैं आप सभी के लिए रीडिंग करने वाली हूँ। रीडिंग का टॉपिक है Next48hours में आपके पार्टनर कैसा feel करेंगे और क्या एक्टिविटीज़ वो कर सकते हैं, आपके बारे में सोचेंगे क्या, ठीक है, सोचेंगे भी गाइज या नहीं, ठीक है, जो भी रीडिंग में आएगा मैं आपको बताऊंगी। और उनका ना एक्शन भी जानने की कोशिश करेंगे कि Next48hours में वो क्या एक्शन ले सकते हैं, ठीक है। तो फाइनली थोड़ा मुझे बेटर feel हो रहा था तो मैंने सोचा कि अब मैं रीडिंग कर देती हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। और स्टार्ट करने से पहले गाइस मैं आपको बता दूँ, जनरल है ये रीडिंग, हो सकता है आप सभी के साथ रेजोनेट करे, हो सकता है ना करे, so please keep an open mind. अगर आपके साथ रेजोनेट नहीं करती है तो आप मत देखिएगा, लेकिन अगर करे तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना, ठीक है। और टाइमलेस भी है ये रीडिंग, जब भी आप देखेंगे आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो मैं रीडिंग के एंड में आपके लिए कुछ एडवाइस भी लूँगी, गॉड आपको क्या एडवाइस देंगे और आपके पार्टनर की तरफ से कुछ मैसेजेस भी पिक करेंगे, ठीक है। चलिए गाइस बिना देर करे आप स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या बिहेवियर, क्या एक्टिविटीज़ कर सकते हैं आपके पार्टनर Next48hours में, उनकी एनर्जी कैसी रहेगी आपके लिए, ठीक है, और उनकी लाइफ में क्या होगा Next48hours में, सारी बातें पता करेंगे, एक्शन भी पता करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अभी मैं रेडी नहीं हूँ गाइस, तो मैं इन कार्ड्स को नहीं लूँगी, ठीक है। चलिए, हमारे पास सन कार्ड आया है, तो लियो हो सकते हैं, sun moon Venus rising. We have seven of pentacles, Taurus Virgo Capricorn. कुछ कार्ड्स आ गए guys, ten of cups and eight of cups, four of swords and two of cups. High Priestess, we have Queen of Wands and bottom से हमारे पास आया है डेथ कार्ड, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रांग है। ये रीडिंग मैं सभी साइंस के लिए कर रही हूँ, लेकिन जो यहाँ पर साइंस मुझे दिख रहे हैं ना, मैं आपको वो भी बता दूंगी, ठीक है। यहाँ पर, um, वाटर, अर्थ, फायर और एयर एलिमेंट सारे ही हैं, ठीक है। लेकिन जो साइन यहाँ पर है ना वो है कैंसर, स्कॉर्पियन, पाइसेस, जिसमें से स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रांग है। इसके अलावा यहाँ पे टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉन बहुत स्ट्रांग है, जिसमें से विर्गो, विर्गो बहुत स्ट्रांग है, लियो बहुत स्ट्रांग है यहाँ पर, ठीक है। और, अ, जेमिनाई, and Libra, ठीक है। ये साइन बहुत स्ट्रांग है, अदरवाइज ये सभी साइंस के लिए गाइस, ठीक है। तो आपके सन मून वीनस राइजिंग कहीं पर भी ये साइन हो सकते हैं, ओके। आ, वैसे भी आपको रीडिंग पर फोकस करना है। अगर रीडिंग आपसे रेजोनेट होती है तो डेफिनेटली ये रीडिंग आपके लिए है, ठीक है। आपके इंट्यूशन अगर आपको बताते हैं कि रीडिंग आपसे मैच हो रही है तो डेफिनेटली रीडिंग आपके लिए है, ओके। तो कैसा फील कर सकते हैं, क्या एनर्जी रहेगी गाइज? सबसे पहली बात तो मैं आपको बता देती हूँ कि सिचुएशन जो है ना आप दोनों के कनेक्शन की, ये आउट ऑफ कंट्रोल है। आपके आपके भी कंट्रोल में नहीं है और ना ही आपके पार्टनर के कंट्रोल में है। और यहाँ पर आप दोनों के यूनियन होने में कुछ ना कुछ गॉड डिले भी है, ठीक है। क्योंकि मैं यहाँ पर देख रही हूँ आप काफ़ी टाइम से ना डिले फेस कर रहे हो इस पार्टनर के साथ, सिर्फ और सिर्फ डिले हो रहा है, डिले हो रहा है, डिले हो रहा है, ठीक है। डिले आप फेस कर रहे हो, लेकिन बॉटम से एनर्जी यहाँ पर आई है डेथ की, ठीक है। तो ये मुझे बताता है कि अब आपकी लाइफ में चेंज आ जाएगा, ठीक है। एक बदलाव आएगा आपकी लाइफ में, जो भी डिले है शायद वो ख़त्म हो जाए, उसकी डेथ हो जाए, ठीक है। तो मुझे लगता है Next48hours में इस पार्टनर में काफ़ी चेंज आने वाला है, पॉजिटिव चेंज। किस लिए मैं कह रही हूँ पॉजिटिव चेंज? क्योंकि सन कार्ड हमारे साथ हैं, ठीक है। सन कार्ड है हमारे पास, तो इसीलिए Next48hours में इस पार्टनर में काफ़ी पॉजिटिव चेंजेस आने वाले हैं। ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरेंगे ये पार्टनर और ऑप्टिमिस्टिक हो जाएंगे, ठीक है, इस कनेक्शन के लिए। इस पार्टनर ने ऑलरेडी सरेंडर किया हुआ है गॉड पर इस कनेक्शन के रिगार्डिंग, क्योंकि ना ये इस कनेक्शन से भाग भी रहे हैं और इस पार्टनर को, लेकिन भागने के साथ साथ ना कनेक्शन को आपके साथ ये भूल भी नहीं पा रहे हैं, ठीक है। आपको यही पार्टनर जिसके लिए आप पूछ रहे हो ये आपके ड्रीम में भी आ रहे होंगे, ठीक है। आप, आपके इंट्यूशन आपको गाइड करते हैं इस तरीके से कि इस पार्टनर का वेट नहीं करना चाहिए और मूव ऑन करना चाहिए। जो होगा आना होगा आ जाएंगे, नहीं आना होगा तो भी आपने तो जीना सीख लिया है। क्योंकि क्वीन ऑफ वैंड्स एक ऐसी एनर्जी होती है जो कि काफ़ी स्पिरिचुअल होते हैं और ये इनको पता होता है कि जो होता है वो गॉड की मर्जी से होता है, ठीक है। बहुत ही कॉन्फिडेंट होता है इनके अंदर, बहुत ही पावरफुल पर्सनैलिटी होती है। तो अब मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी चीज़ हर्ट कर जाती होगी इस पार्टनर से रिलेटेड भी, ठीक है। और अगर आपको अभी भी हर्ट कर रही है, इसका मतलब है आप ठीक बात फॉलो नहीं कर रहे हो। आपको क्वीन ऑफ वैंड्स बनने की ज़रूरत है, ठीक है। चाहे फिर आप लड़के हैं या लड़की है, लेकिन आपको कॉन्फिडेंट होने की ज़रूरत है। क्वीन ऑफ वैंड्स की एनर्जी अपने अंदर लाने की ज़रूरत है, ठीक है। आपके पार्टनर आपको डेफिनेटली मिस करते हैं, क्योंकि हमारे पास टू ऑफ कप्स का कार्ड आया, तो जित, जितना मिस आप इन्हें कर रहे हैं ना, उतना ही मिस आपके पार्टनर भी आपको करेंगे Next48hours में, ठीक है। एनर्जी बिल्कुल म्यूचुअल रहेगी आप दोनों के बीच में और ये अपने इंट्यूशंस को फॉलो करने वाले हैं बहुत ज़्यादा। तो अगर आप मैनिफेस्ट करते हैं इनके लिए, जो भी आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन जो भी आप कर रहे हैं, तो इन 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 तक वो एनर्जी पहुंचेगी, ठीक है।
डेफिनेटली पहुंचेगी, क्योंकि Next48hours में काफ़ी इंट्यूटिव feel करेंगे, मतलब अपने इंट्यूशंस को फॉलो करेंगे ये पार्टनर। हो सकता है आप दोनों के बीच में कुछ कास्ट वगैरह का डिफरेंस है, इस वजह से ये पार्टनर कुछ नहीं कर सकते, लेकिन इस पार्टनर की थिंकिंग में चेंज आएगा, क्योंकि ओवरऑल एनर्जी डेथ की आई है। डेफिनेटली चेंज आना है और पॉजिटिव चेंज ही आना है, ठीक है। हो सकता है फैमिली की वजह से ये पार्टनर एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है, और इसी वजह से आपने भी मूव ऑन कर लिया इस पार्टनर से। आना होगा आएँगे, जाना होगा जाएँगे, इस तरह की एनर्जी आपकी रहेगी Next48hours में। लेकिन जो भी है, यहाँ पर इस पार्टनर ने गॉड पे सरेंडर कर दिया है और अपने इंट्यूशंस को फॉलो करते हैं, जिसकी वजह से इस पार्टनर में मैं चेंज देख रही हूँ। चलिए थोड़ा फीलिंग्स देख लेते हैं कैसी रहेगी यहाँ से। Let's find yin and yang. Hmm, एक कार्ड और निकालती हूँ गाइस मैं। तो हो सकता है कि अपने आप को बैलेंस में करने की कोशिश करेंगे ये पार्टनर। Manifestation, okay, luminosity. Hmm guys, ये आपके साथ डेफिनेटली एक डिवाइन कनेक्शन feel करेंगे Next48hours में, ठीक है। आपके साथ बिल्कुल डिवाइन कनेक्शन feel करेंगे। आ, हो सकता है आप, आप इनके साथ सोलमेट कनेक्शन में हैं या फिर आप इनके साथ ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हैं। तो अगर आप डेफिनेटली अगर आप ऐसी एनर्जी में ही रहोगे, लाइक पॉजिटिव रहोगे, तो आप अपने पार्टनर को अट्रैक्ट कर रहे हो। और Next48hours में कोशिश करना कि आप बहुत खुश रहो, पॉजिटिव रहो, गॉड से प्रेयर करो, मैनिफेस्टेशन कर सकते हो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन कर सकते हो, तो आप कीजिए, क्योंकि आपके पार्टनर एक मेजर चेंज से गुजरने वाले हैं Next48hours में और इनमें पॉजिटिव चेंज ही आएगा। अगर आप इसी तरीके से ग्लो करोगे ना, शाइन करोगे, तो डेफिनेटली आप अपने डिवाइन काउंटर पार्ट को ही अट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है। और जो भी आपके सोलमेट हैं, ट्विन हैं, जिसके लिए भी आप पूछ रहे हो, आप डेफिनेटली उन्हें अट्रैक्ट कर रहे हो, ऑलरेडी आप अट्रैक्ट कर रहे हो अगर आप इस एनर्जी में हो, ठीक है। अगर आप ग्लो कर रहे हो, देखिए इस ये पर्सन कितना ग्लो कर रहा है, ठीक है, बहुत खुश है ये पर्सन, अकेले भी खुश है। इस तरह की अगर एनर्जी में आते हो तो डेफिनेटली इन्हें अट्रैक्ट करोगे आप, ठीक है, क्योंकि ये आपके साथ ऑलरेडी एक डिवाइन कनेक्शन feel कर रहे हैं। चलिए अभी मैं एक्शन पता करती हूँ, आपके पार्टनर का एक्शन क्या होगा। साइकिक Tarot से पता करते हैं एक्शन।
वाओ नेक्स्ट एक्शन का कार्ड है guys, spiritual union number two. Okay, beautiful. Mental conflict number two. तो हो सकता है नंबर टू बहुत दिख रहा है आपको, डबल टू, ट्रिपल टू, ऐसा भी हो सकता है। पेशेंस एंड प्लानिंग, ओके। तो नेक्स्ट एक्शन लेंगे तो देखिए इस टाइम इन, आ, इनका ना, इनके माइंड पे चीज़ें काफ़ी हैवी रहेंगी, ठीक है, क्योंकि मेजर चेंज आने वाला है इस, इस पार्टनर की लाइफ में, तो थोड़ा सा हैवी रहेगा, मेंटल कन्फ्लिक्ट रहेगा इनके माइंड पर, लेकिन फिर भी डिले तो है थोड़ा सा, ठीक है। तो पेशेंस करेंगे, काफ़ी प्लानिंग करेंगे। देखिए यहाँ से भी ना ये सेवन ऑफ पेंटिकल्स का ही कार्ड आ गया, थोड़ा सा डिले है गाइस। हो सकता है कि अभी इनकी लाइफ में काफ़ी हार्डशिप आ रही है, इनकी अवेकनिंग हो रही है, इसी वजह से ये अपने शेडो साइड पर वर्क कर रहे हैं। इनका वर्क खत्म होते ही डेफिनेटली आपके पास ही आएँगे, स्पिरिचुअल यूनियन होगी आप दोनों की, ठीक है। ये, ये यूनियन आपकी होगी। और ये टू ऑफ कप्स कार्ड होता है और यहाँ से भी हमारे पास ये कार्ड आया था, ठीक है, टू ऑफ कप्स। डेफिनेटली आप दोनों की एक स्पिरिचुअल अवेक, अवे आपकी हो चुकी है अवेकनिंग, इस पार्टनर की भी होगी, इसीलिए थोड़ा सा कंफ्लिक्ट रहेगा इस पार्टनर के माइंड पर। लेकिन यस, ये कनेक्शन इनको रियलाइज होता है कि आपके साथ सोलमेट कनेक्शन में है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन में है, डेफिनेटली इनको होता है, ठीक है। और नेक्स्ट एक्शन इनका यही है कि थोड़ी सी चीज़ें इनके माइंड पर हैवी रहेगी, लेकिन आप थोड़ा सा पेशेंस रखिए, इनको थोड़ा सा टाइम दो। अब एक, आ, ये यूनियन आपकी है, ठीक है, क्योंकि अपने अंदर काफ़ी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ लेकर आएँगे। कैंसर भी बहुत स्ट्रांग है यहाँ पर, ठीक है। और देखिए किस तरीके से ये अपनी शेडो साइड पर वर्क करेंगे, अपने आप में झांकेंगे, इन इनों के अंदर जो भी कमियां हैं या फिर ये अपना लाइफ पर्पस फाइंड करेंगे, लेकिन यस ये आपके पास आएँगे, ऐसा मैं यहाँ पर क्लियर देख रही हूँ, ठीक है। बिल्कुल पॉजिटिव रहना है आपको इस पर्सन की तरह, ठीक है। ग्लो करना है आपको, अकेले रोना नहीं है, खुश होना है और यूनिवर्स को यही कहना है कि आपका यूनियन हो चुका है। इस तरीके की बातें कीजिए यूनिवर्स के साथ, वो आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। बिल्कुल पॉजिटिव रहिए, ऐसे मानिए कि सब कुछ हो चुका है, ठीक है। चलिए एनर्जी और और एंकल कार्ड से आपके लिए कुछ एडवाइस देख लेते हैं यहाँ से, ये आपके लिए कार्ड्स निकालूँगी मैं अब। ऑल टाइड अप, सब कुछ बंधा हुआ है आपका इस पार्टनर के साथ, मेमोरीज, ठीक है, ब्रोकन हार्ट हो सकता है अभी हो आप, आपका दिल टूटा हुआ है, मे बी आपको ड्रीम में ऐसे सप, सपने आ रहे हैं अपने पार्टनर के जिसमें थोड़ा सा अच्छा नहीं है, ठीक है। ब्रेकअप होते हुए देख रहे हो या फिर आपके पार्टनर आपसे बात नहीं कर रहे, इस वजह से भी थोड़ा सा आपको लग रहा होगा, अभी थोड़ा सा हैवी फील हो रहा होगा, बट डोंट वरी, सब कुछ बंधा हुआ है, कुछ भी खत्म नहीं हुआ है अभी, ठीक है। सेकंड चाक्रा आर्केंजल एरियल है आपके साथ, आर्केंजल एरियल हैं जो आपको काफ़ी पॉजिटिविटी सेंड करते हैं और आप बिल्कुल पॉजिटिव रहिए, आपको साइन मिलते हैं। देखिए आर्केंजल राफेल हैं आपके साथ, ठीक है। आप थोड़ा सा ना मैनिफेस्टेशन करना Next48hours में दो बार तो करना, ठीक है। फाइनेंशियल कांस्टेंट हो सकता है अभी आपकी हेल्थ वगैरह पर भी इश्यू है और आपके थोड़े पैसे दवाई गोलियों में भी खर्च हो रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है गाइस, ठीक है। और या फिर ये हो सकता है कि कुछ जॉब वॉब में कुछ इश्यूज आ रहे हैं आपके, तो पॉजिटिव रहिए फिर भी, सिचुएशन बदलती है, ठीक है। एक्शन का कार्ड है और देखिए द टेम्पल पाथ, जो भी आप मैनिफेस्टेशन करेंगे, दुआएँ मांगेंगे, यूनिवर्स से बातें करेंगे, यूनिवर्स आपकी सारी बातों को एक्सेप्ट करेंगे, सुनेंगे और आपको रिस्पॉन्स भी करेंगे, ठीक है। गॉड आपकी सारी दुआओं को सुनेंगे, ठीक है। और एक्शन बिल्कुल होगा आपकी लाइफ में, बस आप पॉजिटिव रहिए तो डेफिनेटली यूनिवर्स ही एक्शन लेंगे आपके लिए, ठीक है। चलिए अभी कुछ एडवाइस भी निकाल लेते हैं यहाँ से, गॉड एडवाइस क्या कहेंगे गॉड आपको, फिर कुछ मैसेजेस पिक करेंगे। Luck is on your side guys, luck आपकी साइड है, ठीक है। Luck is on your side, बिल्कुल गॉड है आपके साथ। Your commitment is being tested, hmm test hard time है ही आपकी लाइफ में अभी, जो कि खत्म हो जाएगा, क्योंकि बॉटम से डेथ का कार्ड आया तो ये टफ टाइम खत्म हो जाएगा आपका। जल्दी ही खुशियाँ आएँगी आपकी लाइफ में। You are good enough definitely, आप, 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 आप अच्छा कर रहे हो और ऐसे ही करते रहो, ठीक है। बस नेगेटिव थॉट्स मत लाना अपने अंदर, अदरवाइज सब कुछ ठीक कर रहे हो आप। कम्युनिकेशन इसकी, कम्युनिकेशन स्टार्ट होगा आप दोनों के बीच में, ठीक है। And look at the bigger picture, definitely थोड़ा सा सोचने का नज़रिया बढ़ाइए अपना और बिलीव कीजिए इम्पॉसिबल में, ठीक है। तो ये है एडवाइस आपके लिए, बस आपको पॉजिटिव, आप बिल्कुल ठीक कर रहे हो, बस आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिविटी अपने अराउंड नहीं लेकर आनी, ठीक है। चलिए अब कुछ मैसेजेस पिक कर लेते हैं। You never give up on me, इस पार्टनर को पता है कि आप कभी गिव अप नहीं करेंगे। You are always ready to help me, आप हमेशा इनकी हेल्प करने के लिए रेडी होते हैं। यू मेक मी स्माइल, आप इनके चेहरे पर स्माइल भी लेकर आते हैं, आपको देखकर स्माइल करते हैं ये person. You listen to me well, आप इनको अच्छे से सुनते हैं। इस पार्टनर ने नहीं करा होगा लेकिन ऐसे। You are my soulmate, wow, देखो सोल, सोलमेट कह दिया इस पार्टनर ने आपको। You are my soulmate. Hmm, You never let me feel lonely तो आप कभी भी इनको अकेला भी फील नहीं कराते थे। हमेशा इनके साथ रह, रहना, इनसे बातें करना, प्रॉब्लम्स वगैरह शेयर करना, ठीक है? सारा पता है इस पार्टनर को, एक अच्छा कनेक्शन है आप दोनों के बीच में। लेकिन यस, Next48hours में इनमें पॉजिटिव चेंज आएगा गाइस। आप पॉजिटिव रहिए, यूनिवर्स से अच्छी बातें कीजिए अपने कनेक्शन के लिए, डेफिनेटली वो आपकी बातें सुनेंगे, ठीक है? तो गाइस ये है आपकी रीडिंग। आई होप कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।